श्री राम की नगरी अयोध्या में प्रभु श्री राम का मंदिर तैयार किया जा रहा है, जो देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। सहारनपुर लकड़ी के काम के लिए विश्व में प्रसिद्ध है। अयोध्या में निर्माणाधीन श्री राम मंदिर के डिजाइन का मंदिर बनाने की मांग सहारनपुर के कारीगरों पर भी आ रही है। सहारनपुर में लकड़ी बाजार में इस समय पाइनवुड नामक लकड़ी से अयोध्या के डिजाइन वाले मंदिर के हैंडीक्राफ्ट तैयार किए जा रहे हैं, जिनकी देश ही नहीं बल्कि विदेशों से भी मांग बढ़ रही है। सहारनपुर वुड कंपनी के स्वामी सुमित त्यागी ने बताया कि हमारी कंपनी कई वर्षों से लकड़ी के उत्पाद तैयार कर रही है। उन्होंने बताया कि वर्तमान में अयोध्या नगरी में श्री राम मंदिर का निर्माण चल रहा है, इसी के चलते हमारे पास लकड़ी के इस डिजाइन का राम मंदिर बनाने की मांग बढ़ी हुई है, जिस पर हमने काम करना शुरू किया है। सुमित त्यागी ने बताया कि श्री राम मंदिर के डिजाइन का लकड़ी का मंदिर भारत ही नहीं बल्कि अन्य कई देशों से भी मांगे जाने के ऑर्डर हमारे पास आ रहे हैं। उन्होंने बताया कि हमारे कारीगर अयोध्या नगरी में बनने वाले श्री राम मंदिर की नकल कर वैसा ही लकड़ी का मंदिर तैयार करने का प्रयास कर रहे हैं। जी सर, आपका परिचय?
मेरा नाम सुमित त्यागी है। हम लोग सहारनपुर बेस एक कंपनी है और पिछले चार पाँच साल से हम लोग वुडन्स के आर्टिकल्स बना रहे हैं, जिसमें से हम आज एक आज आर्टिकल का डिस्कस कर रहे हैं, जो अभी हमारे जो जनवरी में उसकी इनाग्रेशन होगा, तो वो एक राम मंदिर है। राम मंदिर हम लोग पिछले पाँच साल से बना रहे हैं और हमारा जो ये है, ये हम इसको हम लेज़र कटिंग से बनाते हैं, उसके डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसेस हैं। तो हमारा जो मेन मोटो उस मंदिर को बनाने का है वो ये है कि जो हमारी न्यू जनरेशन है और जो हमारी ऑलरेडी प्रेजेंट जनरेशन है, हम इसको घर घर में इस चीज़ को पहुँचा सकें। और इस तरीके से हमने इसको डिज़ाइन किया है कि ये लगभग 80 टू 90 परसेंट हमने इसका हूबहू एक स्ट्रक्चर तैयार किया है। 100 परसेंट तो हम भी नहीं कर सकते, जो एक बार चीज़ बन गई वो कभी भी 100 परसेंट दोबारा कॉपी नहीं हो सकती है, असंभव है। तो हमने इसका एक 90 परसेंट किया है। और दूसरा है कि हम इसको एज ए गिफ्टिंग के पर्पज़ से भी हम इसको कर रहे हैं कि लोग गिफ्ट ना दे के कोई और चीज़ इसको एक गिफ्ट के तरीके से प्रमोट करें। प्लस लोग अपने यहाँ आस्था के फॉर्म में अपनी ऑफिस की टेबल पे, घर पे पूजा की जगह रख सकते हैं जहाँ पे पूजा घर है। तो ये एक आस्था का एक ये है कि हम इसको प्रमोट कर रहे हैं, ये इंडिया में बन ही रहा है और आज की तारीख में चर्चित है ही, तो हम लोग इसको और मोर प्रमोट कर रहे हैं और हमारे बच्चे समझें कि इसके पीछे क्या रीज़न है, ये किस तरीके से आस्था से जुड़ा हुआ है और इसकी क्या, इसको बनने में कितनी परेशानियाँ आई हैं और वो सब कुछ इससे रिलेटेड है। तो ये हमारा है कि हमें इसको इस तरीके से हमने बनाया है। मेन बात करें कि इसमें क्या कैसे कैसे ये बनता है, क्या लकड़ी यूज़ करते हैं, तो हम जो यूज़ कर रहे हैं वो उसमें एक पाइन एमडीएफ होती है जो न्यूजीलैंड में बनती है और इम्पोर्ट होके हमारे पास आती है, हमारे वेंडर्स हैं। उसके बाद हम इसको लेज़र कटिंग पे डिज़ाइन करके डिज़ाइन करते हैं, फिर उसके बाद लेज़र कटिंग करते हैं।
फिर इसके यहाँ हमारे यहाँ लेडीज़ स्टाफ है जो उसको अलग अलग चीज़ों में असेंबल करती है। फिर हमारा क्वालिटी कंट्रोल पे जाता है। उसके बाद जिससे लकड़ी ख़राब ना हो, जिसके पास जाए, ये अगर एज ए गिफ्ट जा रहा है या एज ए जो भी फॉर्म में आप जानते हैं, तो उसमें अगर जा रहा है तो ये ख़राब ना हो, उसके लिए हम एक इसका पॉलिशिंग भी करते हैं। तो वो एक डिफरेंट प्रोसेस है। उसके बाद ये पॉलिश होने के बाद हमारा एक पैकिंग डिपार्टमेंट है। पैकिंग भी एक मोस्ट पार्ट है। पैकिंग हम इसलिए कराते हैं कि आपने हमारे यहाँ से लिया और गिफ्ट सपोज कीजिए ऑल ओवर इंडिया में दे रहे हैं या इंडिया से बाहर दे रहे हैं, तो ये टूटे ना, तो वो भी हमारा एक मेन पार्ट है। तो हम लोगों से आज की तारीख में काफ़ी लोग इंडिया से जुड़े हुए हैं, प्लस हम लोग चार कंट्री में भी आउट ऑफ इंडिया हम इसको सप्लाई कर रहे हैं। और हमारे से इंडिया में लगभग लगभग हंड्रेड प्लस वेंडर्स हैं जो हमारे से जुड़े हुए हैं और हमारे साथ में काम कर रहे हैं। इंडिविजुअल भी हम काम कर रहे हैं। और मेरे यहाँ जो लेडीज़ हैं वो लगभग हंड्रेड प्लस लेडीज़ हैं। कुछ लेडीज़ मेरे यहाँ यहाँ पे काम करती हैं, कुछ घर से काम करती हैं। तो हमारा दो मोटो है, एक तो लेडीज़ एम्पावरमेंट बढ़ाना, प्लस आस्था कि जो हमारा इससे जुड़ा हुआ जो भी फील्ड है वो हम प्रमोट कर सकें, और तीसरी ये चीज़ है कि मेड इन इंडिया की कोई भी प्रोडक्ट होगी उसको हम बाहर इंडिया से बाहर प्रमोट कर सकें। तो मेरा एक छोटा सा ये है जो हम लोग जिस बेस पे हम काम करें, ये छोटा सा एक प्रोजेक्ट है।
अच्छा, बात करें इनकी कीमत की तो इनकी क्या आपने कीमत रखी है?
हमारे यहाँ जो सबसे स्टार्टिंग जो रेंज आती है वो ये आती है। ये हमारा चार इंच का पीस है, साढ़े चार इंच का, और ये हमने गाड़ी के डैशबोर्ड के लिए बनाया हुआ है। तो ये हमारे यहाँ जो उपलब्ध होता है वो ढाई सौ रुपये में उपलब्ध होता है। इसके आप देख सकते हैं इसकी फिनिशिंग, सारी चीज़ें विद पॉलिशिंग, तो हमने बिल्कुल बारीकी से बनाया। जो बड़ा स्ट्रक्चर है और आप छोटा स्ट्रक्चर देंगे दोनों सेम सेम ही है, तो थोड़ा सा फ़र्क रहता है, क्योंकि आप जब चीज़ बड़ी होती है और छोटी स्ट्रक्चर करते हैं थोड़ा सा फ़र्क आता ही है। इसके बाद ये एक स्ट्रक्चर आता है, ये इससे थोड़ा बड़ा है, तो ये साढ़े तीन सौ का है। इसके बाद ये वाला आता है, इसमें जैसे आप देख सकते हैं इसको हमने एक्रेलिक में कवर्ड किया हुआ है, तो ये भी बिना एक्रेलिक के भी हैं और एक्रेलिक में भी आते हैं। तो इस तरीके से हम लोग लगभग लगभग सात डिज़ाइन बनाते हैं, आप ये देख सकते हैं।
अच्छा, बात करें जो आप सबसे बड़ा डिज़ाइन बना रहे हैं फिलहाल, उसकी कीमत क्या है? क्या साइज़ उसका है?
अभी जो हमारा साइज़ है वो बड़ा साइज़ में आप देख सकते हैं, ये वाला हमारा साइज़ है साढ़े चौदह बाई दस इंच का है, साढ़े चौदह ऐसे है, दस इंच इसकी चौड़ाई है और साढ़े तेरह इंच इसकी हाइट है। अभी जो हम लेटेस्ट इसके बाद जो बनाएंगे वो अट्ठारह इंच का पीस बन रहा है अभी, जो ऑफिसेज वगैरह में लगेगा, मेन जो जगह है वहाँ पे एंट्रेंस पे। तो ये अभी हमारे यहाँ हाल फिलहाल इससे बड़ा साइज़ नहीं है। ऑन डिमांड हम लोग कस्टमाइज डिज़ाइन बनाते हैं। हम लोगों से कोई बोलेगा कि आठ फुट का भी बनाना है तो हम आठ फुट का भी बना सकते हैं, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो डिज़ाइन है हमारे यहाँ ये पैंतीस सौ रुपये का है विदाउट एक्रेलिक बॉक्स। अगर इसको हम एक्रेलिक बॉक्स में लेंगे, जैसे मैंने ये आपको दिखाया था स्क्वायर वाला, तो ये लगभग लगभग जाके बावन सौ तिरपन सौ रुपये के करीब बैठेगा। ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस एक्स्ट्रा होती हैं।